नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का UPSC पर। मैं हूं Ankit Avasthi, आप हैं मेरे साथ में आज एक करंट इशू में जिसे हमें डिस्कस कर लेना चाहिए क्योंकि ये हमारे पड़ोसी दे, पड़ोसी देश से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी को ज्ञात है कि भारत सात पड़ोसी देशों के साथ स्थलीय सीमा साझा करता है, वहीं दो देशों के साथ में वो जलीय सीमा साझा करता है। तो आइए हम चर्चा करते हैं हमारे पड़ोसी देश म्यांमार के बारे में, क्योंकि वहां पर हो चुका है तख्ता पलट। जानेंगे कि तख्ता पलट का अर्थ क्या होता है और तख्ता पलट का अर्थ अगर सरल रूप से कहा जाए तो मेरे प्यारे साथियों, यहां की लोकतांत्रिक सरकार को सेना ने खदेड़ दिया है, या ये समझिए कि सेना का शासन आ गया है और जो वर्तमान में यहां लोकतांत्रिक शासन था वो हटा दिया गया है। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी चिंता की बात है कि हमारे बिल्कुल पड़ोस में लोकतंत्र के खिलाफ ये कार्य हुआ है। लेकिन सबसे जरूरी बात यह है कि क्या यह पहली बार हुआ है, और दूसरी बड़ी बात यह है कि इस पूरी घटना के पीछे कौन से कारण ज्यादा जरूरी हैं जो हमें जान लेने चाहिए, और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इसका भारत पर प्रभाव क्या पड़ेगा। इन सारी बातों का आज हम आपके सामने इस सेशन में डिस्कशन किए चलते हैं, बताते हैं आपको कि यह घटना किस प्रकार से आपको जाननी चाहिए। मेरे प्यारे साथियों, दुनिया के तमाम अखबारों ने एक फरवरी के दिन इस घटना को अपने द्वारा मेजर पोर्शन के रूप में कवर किया। उसके बाद कल भी यह बहुत ज्यादा सुर्खियों में रहा क्योंकि पूरी दुनिया इसके ऊपर अपने द्वारा रिएक्शन दे रही थी। बहुत सारे मीडिया हाउसेज में दुनिया के रिएक्शन छप रहे थे। तो बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है यह जानना कि क्या कुछ हुआ था जिसके चलते म्यांमार के अंदर मेरे प्यारे साथियों कू लगा दिया गया या फिर मिलिट्री शासन आ गया था। इस पूरी घटना को कुछ इस प्रकार से आप समझ सकते हैं। मेरे प्यारे साथियों, ये फ्लैग म्यांमार का है और ये घटना म्यांमार की क्यों महत्वपूर्ण है, आइए हम आपको सारी बातें बताते हैं। साथियों, हुआ क्या है कि एक तारीख के दिन मीडिया में खबर आती है कि यहां की state counsellor Aung San Suu Kyi, ये महिला हैं और ये एक प्रमुख दल की नेता हैं जिनकी सरकार बनी थी, इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। साथ ही में यहां के राष्ट्रपति विन मिंग को गिरफ्तार कर लिया गया है। अब बड़ा सवाल बनता है <clears throat> ये हैं कौन? आंसर है मेरे प्यारे साथियों, ये नवंबर 2020 में म्यांमार में हुए चुनावों में 396 जीत सीट जीत करके आई हुई सबसे मेजर पार्टी की लीडर हैं। मेजर पार्टी की लीडर को आर्मी ने गिरफ्तार क्यों कर लिया, आपके सेशन में पता चलने वाला है। आर्मी ने क्या कहा वो मैं आपको बता देता हूं। दूसरा वर्जन क्या है जिसे हमको समझना है वो भी बताएंगे। आर्मी का ऑफिशियली कहना है कि इस चुनाव में जहां ये पार्टी तीन सीट जीत करके आई है, उस चुनाव में धांधली हुई थी, ऐसा कहना है सेना का। फिर आप पूछेंगे सर सेना का शासन या फिर कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी क्या सही है? अब आप भारत के केस में अगर आए तो चर्चा करेंगे कि भारत में इमरजेंसी जब प्रोक्लेम होती है तो इमरजेंसी का अर्थ होता है कि केंद्र जो है वो राज्यों से उनके अधिकार अपने पास ले लेता है, यानी कि ऐसी स्थितियां कर देता है जिसकी वजह से केंद्र राज्य संबंध यूनिटरी प्रकार के हो जाते हैं फेडरल से। आप अपने हिसाब से मत समझिएगा इन्हें, इनके यहां थोड़ा दूसरा सिस्टम चलता है। अपने यहां जिसे मार्शल लॉ कहा जाता है, एग्जैक्टली यहां पर उसे इमरजेंसी कहा गया है। इसका मतलब क्या है, आइए मैं आपको बताता हूं। मेरे प्यारे साथियों, जब हम अपने देश में इमरजेंसी की बात करते हैं तो हम ये मानते हैं, मतलब ऑफिशियली जो म्यांमार में हुई है घटना वो आपातकाल की लगने की घटना है, यानी म्यांमार में आपातकाल लग गया है। लेकिन यहां के आपातकाल का मतलब होता है कि सेना अपने हाथ में शासन ले ले। दो चीजों को बहुत क्लियरली समझ के चलिएगा। म्यांमार में आपातकाल भारत के आपातकाल से अलग है। भारत में आपातकाल आता है तो केंद्र राज्यों के अधिकार अपने हाथ में लेके बैठ जाता है। यहां आपातकाल आता है तो यहां पर जो सरकार केंद्र की है उसके अधिकार छीन के सेना अपने पास लेके बैठ जाती है। बोले सर ऐसा इन्होंने केवल कन्वेंशन बना रखा है कि संविधान में लिखा हुआ है? साथियों, इनका संविधान है 2008 में सेना ने ही इनका संविधान बनाया था। तो मेरे प्यारे साथियों, इनकी सरकार में सेना का बहुत बड़ा रोल होता है। 2008 में म्यांमार में बड़े संविधान में यह बात लिखी हुई है कि यदि सेना को लगे कि चीजें उचित नहीं चल रही हैं तो वो वहां पर तख्ता पलट कर सकती है, अर्थात लोकतांत्रिक सरकार से अधिकार अपने पास ले सकती है। इतनी बात समझ में आई? तो क्लैरिटी ऑफ माइंड, हम जिसे तख्ता पलट समझते हैं म्यांमार की भाषा में वो इमरजेंसी है, हम जिसे इमरजेंसी समझते हैं वैसा वहां कुछ नहीं हुआ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं तो हम थोड़ा सा आपको बता दें कि म्यांमार है कहां। साथियों, भारत के लिए पूर्वोत्तर भारत बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। रीजन है कि यह स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि दुनिया में जो उभरता हुआ व्यापार का केंद्र है जिसे आप आसियान कहते हैं, association of South East Asian nation, उसके साथ में पूर्वोत्तर भारत टच होता है। यह है भारत का पूर्वोत्तर वाला हिस्सा। इस पूर्वोत्तर वाले हिस्से में आप लोग ऊपर अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मेघालय, मिजोरम, इन देशों को पढ़ते आते हैं। इन चारों देशों के साथ बॉर्डर लगाता हुआ मेरे प्यारे, सॉरी, मणिपुर और मिजोरम, इन देशों के साथ में मेरे प्यारे साथियों बॉर्डर साझा करता हुआ आपको दिखाई देता है म्यांमार। ये म्यांमार हमारे साथ में यहां पर जुड़ा हुआ है, इस मैप में आपको साफ दिखाई दे रहा है। न्यायबी टॉ जो है वो इसकी यहां पर राजधानी है। भारत के लिए यह बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि अगर आपको याद हो तो नॉर्थ ईस्ट में मिजोरम की राजधानी आइजॉल तक पहुंचने के लिए जो भारत ने Kaladan multi modal project launch किया था वो यहीं के एक पोर्ट से, जिसका नाम है सितवे पोर्ट, यहीं से होते हुए कलादान रिवर के माध्यम से आइजॉल तक जाता है।
याद रखिएगा, यह बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। एक और कारण से भी यह महत्वपूर्ण है, और वो क्या है मेरे प्यारे साथियों, इस पर्टिकुलर क्षेत्र में पाए जाने वाले रोहिंग्या, जिनका दमन म्यांमार में होता है, यानी कि इंटरनेशनली म्यांमार कोई पहली बार नहीं आया है, पहली बार यह आया है हमारी, आप और हमारी जनरेशन में आपातकाल के कारण, लेकिन म्यांमार सुर्खियों में एनी टाइम रहता है, हमारी क्लासेस में भी हमने बहुत बार डिस्कस किया है। आगे बढ़ते हैं, कुछ फैक्ट्स मैं आपको वो बताता हूं जो आपको पता होने चाहिए म्यांमार के बारे में। पहली बात, इसे गोल्डन लैंड के नाम से जाना जाता है, land of gems of land of immortality के नाम से जाना जाता है। अमर है ये देश, ऐसा मतलब अपने आप के बारे में ये कहते हैं। जो आपको दिखाई दे रही हैं इस समय तस्वीर पर, यही है aung san suu kyi. Aung san suu kyi में सूकी इनका नाम है और आंग सांग जो है वो इनके फादर का नाम है, तो इन्होंने फादर प्लस खुद का नाम मिला करके आंग सान सू की ले लिया है। चलिए मैं इनके बारे में थोड़ा सा इतिहास आपको बता देता हूं। इस बात का आपको गर्व होना चाहिए कि म्यांमार में लोकतंत्र की सबसे बड़ी नेता कही जाने वाली आंग सान सू की की जो बेसिक एजुकेशन है वो इंडिया से ही हुई है। भारत में स्थित दिल्ली विश्वविद्यालय के कॉलेज लेडी श्रीराम कॉलेज से इन्होंने अपनी एजुकेशन प्राप्त की है। उसके बाद ये विदेश पढ़ने चली गई। मेरे प्यारे साथियों, इन्हें शांति का नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ इक्यानवे में नवाजा गया और इन्होंने लोकतंत्र की लड़ाई कुछ इस प्रकार से लड़ी है कि जब से ये एक्टिव पॉलिटिक्स में आई तब से लेकर के ये लगभग पंद्रह साल तक जेल में बिता चुकी हैं। अर्थात इन्हें यहां की सेना ने इनके पॉलिटिक्स में आने पर जेल में डाला हुआ है। उन दिनों आप और हम शायद न्यूज समझते भी ना हो, उस समय से ये पॉलिटिक्स में है। साथियों, म्यांमार का अगर इतिहास खोजा जाए तो ये इतिहास निकल के आता है 1948 की आजादी से। 1948 में इतिहास के रूप में आपको मालूम हो कि म्यांमार आजाद हुआ था और इस आजादी के जो नेता थे वो आंग सांग ही थे। और आंग सांग कौन थे? वो इन आंग सान सू की के पिताजी थे। जब देश आजाद करा लिया उन्होंने, तब उनकी हत्या कर दी गई और हत्या के बाद में वहां पर तानाशाही का शासन आ गया, यानी आर्मी ने अपना शासन कर लिया। ये इनके फादर हैं आंग सांग। इन्होंने म्यांमार की आजादी में महत्वपूर्ण रोल निभाया। थोड़ा सा म्यांमार का मैं आपको और भी इतिहास बता देना चाहूंगा। साथियों, म्यांमार पर भारत और म्यांमार एक साथ ही ब्रिटिशर्स के द्वारा एक साथ ही शासन किए जाते थे, यानी भारत और म्यांमार कभी एक जैसे एक साथ ही ब्रिटिशर्स के लिए इंडिया ही होते थे, यूं समझिएगा आप। आपको मालूम होगा भारत के बहुत सारे क्रांतिकारियों को मांडले जेल भेजा जाता था। आपको कमेंट बॉक्स में भी बता देना चाहिए कि भारत के वो कौन से क्रांतिकारी थे जिन्हें मांडले जेल, जो कि burma में स्थित है, वहां भेज दिया गया था। कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। मेरे प्यारे साथियों, ये जो घटना है म्यांमार में, म्यांमार का एक जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस और भी रहा है। अगर आप मैप देखें तो आपको मैंने अभी हाल कहा कि आसियान का एक प्रमुख देश है ये, और मैं आपको बताऊं कि जापान ने जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान ब्रिटेन को धमकी देना शुरू किया तो वो ब्रिटेन को सही मायने में म्यांमार में हरा चुका था। burma हुआ करता था ये पहले, भारत और ब्रिटेन संयुक्त, भारत और म्यांमार साथ साथ ही ब्रिटिशर्स के अधीन हुआ करते थे।
सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय जापान की सेना म्यांमार पर कब्जा कर चुकी थी, तीन साल तक जापान उनके अधीन रहा है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान। ये तो वहां पर हिरोशिमा नागासाकी हुआ, इन्हें यहां से छोड़ के जाना पड़ा। आपको याद होना चाहिए आजाद हिंद फौज जो थी वही सेना के माध्यम से ब्रिटिशर्स को हराना चाहती थी। ये पूरा की पूरा घटनाक्रम है जो आपको पता होना चाहिए। एनीवे, तो हम वापस मुद्दे की तरफ लौटते हैं और मैंने आपको थोड़ा सा इसका इतिहास बताया कि नोबेल पीस पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया था, यह आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है ना। तो मेरे प्यारे साथियों, यहां से आगे की तरफ हम आगे बढ़ते हैं और यह मैंने आपको जो बताया कि इन्हें अब तक 10 प्रकार के ऑनरेरी, ये aung san suu kyi हैं, जिस समय इनके पिताजी की हत्या हुई ये महज दो साल की थी, इन्होंने तब से एक्टिव पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट किया। अभी शांति से बैठ के पढ़िए, क्लास खत्म हो जाए तो लिस्ट डाल देना किस किस को वहां पर भेजा गया था, अभी सिंसियरली समझिए, ठीक है। तो मुद्दा क्या है मेरे प्यारे साथियों कि ये बहुत ही ज्यादा एक्टिव पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व रही और जब एक्टिव पॉलिटिक्स से पूर्व की अगर हम बात करें तो उन्नीस सौ अट्ठासी तक ये विदेश में पढ़ने लिखने में बिजी रही और ये यूएन के अंदर भी मतलब एक प्रकार का प्रतिनिधित्व म्यांमार का कर चुकी हैं। मेरे प्यारे साथियों, अब हम चलते हैं वर्तमान परिस्थिति को समझने की तरफ। वर्तमान परिस्थिति कुछ यूं है कि यहां की जो सेना है वो यहां के पॉलिटिक्स में बहुत ज्यादा इंटरफेयर करती है। इंटरफेयर का आलम यह है कि यहां पर जो मेजर पॉलिटिकल पार्टी है, उन मेजर पॉलिटिकल पार्टियों में एक पार्टी खुद सेना की है। मतलब अब आप ये तो कह नहीं सकते कि क्या सेना चुनाव लड़ती है, तो सेना ने अपने कुछ पपेट्स पाल रखे हैं, वो चुनाव लड़ते हैं और उनमें से नाम निकल के आता है यूएसडीपी नामक एक पार्टी का, जो आपको इस समय यहां पर स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, that is this one party, USDP party. और मेरे प्यारे साथियों, म्यांमार में जब चुनाव होते हैं तो ये जो यूएसडीपी पार्टी मैं आपको यहां दिखा रहा हूं, एक बार के लिए मैं थोड़ा सा पेन हाईलाइट करके दिखा दूं आप लोगों को। हाँ जी, ये देखिए, आपको शायद यहां पर यूएसडीपी पार्टी दिख जाए, ये देखिए। और यहां पर इस पार्टी को समर्थन प्राप्त है। किसका समर्थन प्राप्त है? हायोटो करके एक व्यक्ति है, उनके पास पार्टी अधीन है ये, और इसको आर्मी का, यहां की यानी म्यांमार की सेना का समर्थन प्राप्त है। फिर आप पूछेंगे कि म्यांमार की सेना का समर्थन प्राप्त है, इसका मीनिंग क्या निकालें? इसका मीनिंग यह है कि यहां पर जब लोकतांत्रिक इलेक्शन होते हैं तो ये जो एनएलडी पार्टी आपको दिख रही है, जिसका फुल फॉर्म है नेशनल लीग ऑफ डेमोक्रेसी, ये aung san suu kyi की पार्टी है जो अभी हाल हमने पढ़ा, ये उनकी पार्टी है जो सबसे ज्यादा बहुमत लेके आई है। तो बहुमत वाली जो पार्टी है, उस बहुमत वाली पार्टी का सेना वाली पार्टी से इलेक्शन था। उस इलेक्शन में मेरे प्यारे साथियों रिजल्ट कुछ इस प्रकार के रहे तेरह नवंबर को कि aung san suu kyi की पार्टी बहुमत जो चाहिए था उससे भी ज्यादा सीट लेकर के आ गई। ये यहां की पूरी की पूरी पॉलिटिकल सीट्स की मेजोरिटी का मैंने डायग्राम दिखाया है। नवंबर 2020 में इलेक्शन रिजल्ट्स आए थे तो इनकी पार्टी 399 सीट जीत करके आई एनएलडी। कौन सी एनएलडी? ये देखिए, यही है मेरे प्यारे साथियों aung san suu kyi की पार्टी, ठीक है ना। क्या नाम है इसका? नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी, याद रखिएगा। अब ये पार्टी 13 नवंबर 2020 को जब चुनाव हुए थे तो वहां पर सबसे ज्यादा सीट जीत करके आई। और अगर हम एनएलडी की बात करें तो मेरे प्यारे साथियों इसने यहां पर 476 में से 476 में से 399 सीट्स जीत ली।
अब ये बिल्कुल ऐसे हुआ कि साहब यहां पर इस अपोजिशन पार्टी को जो यहां पर चुनाव में उतरी थी यूएसडीपी, मात्र 21 सीटें मिली। मैं इसको केवल इतना ही कहूंगा कि आपको ये भारत के अंदर भी कुछ लोकतांत्रिक घटनाएं रिकॉल कराती होगी। यहां पर मेरे प्यारे साथियों 21 सीटें मिली मात्र। ये ये शायद जूम करने पर अच्छे से आपको दिखाई दे जाए। इधर देखिए, ये रहा 399 सीट तो ये एनएलडी ले गई, यूएसडीपी 21 सीटें ले गई। अब ये जो 21 सीटें हैं मेरे प्यारे साथियों, ये सेना को विश्वास ही नहीं हुआ कि जनता ने हमको इतना गंदा जनादेश दिया है। सेना जो है वो पूरी तरह से इस बात को लेकर हैरान थी और यहां पर यह सरकार की तख्तशाही करने में बिजी थी। कौन? aung san suu kyi, कि भाई अब तो हम पूरी तरह सत्ता में आ ही जाएंगे। लेकिन सेना को यह बात बिल्कुल हजम नहीं हो रही थी और जब पूरी यह बात इनको हजम नहीं हुई तो मेरे प्यारे साथियों इस पूरे की पूरी सीट पे इनके ये जो मतलब जो आर्मी के कमांडर हैं जो आपके सामने यहां दिख रहे हैं, मिन ओंग हवाई, ये नाम से आप जो इनको देख रहे हैं, ये जो व्यक्ति सेना के यहां पर कमांडर इन चीफ हैं, उन्होंने म्यांमार के कॉन्स्टिट्यूशन को ध्यान में रखते हुए ये डायलॉग दिया कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये बात निकल के आती है। इनका कॉन्स्टिट्यूशन वर्ष 2008 का है जो सेना ने ही बना रखा है। इन्होंने एक ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया। कौन ने? मिन आंग ने। क्या ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया? हमारे यहां पर एक चीज संविधान में लिखी हुई है कि यदि इलेक्शन कमीशन ये ना सिद्ध कर पाए कि इतना ज्यादा स्पष्ट मेजॉरिटी किसी एक पार्टी को कैसे मिल गई तो हम इमरजेंसी लगा सकते हैं। यानी कि इनको ये परिणाम जो है ये समझ से ऊपर निकल गए, यार ये क्या हुआ, मतलब ये तो एकदम सोचा ही नहीं था जो यहां हो गया है। और मेरे प्यारे साथियों इन्होंने लिखा कि हमारे यहां का इलेक्शन कमीशन, ये जो महत्वपूर्ण अंतर यहां देखा गया, ये मैं आपको ऑफिशियल स्टेटमेंट ही लेकर के आया हूं, आप खुद भी देख सकते हैं। <clears throat> हमारा जो यहां का इलेक्शन कमीशन है, इधर देखिए, हमारा यूनियन इलेक्शन कमीशन जो है वो fail to address a large difference over the voting list. हम लोग इस डिफरेंस को ही क्रिएट नहीं कर पा रहे, चेक नहीं कर पा रहे, ये क्या हुआ है। हम इस चीज को, और हमने उनसे मांगा भी था कि भाई आपको जो वोटिंग लिस्ट दी गई थी उसके बाद आपने वोट किससे दिलवा लिया, हमें यह समझ नहीं आ रहा है। इस कारण से हम लोग यहां पर कॉन्स्टिट्यूशन को ध्यान में रखते हुए यहां पर इमरजेंसी प्रोक्लेम कर रहे हैं। और हमारा चूंकि संविधान बनाया हुआ हमारा ही है, तो यहां की इमरजेंसी का मतलब होता है कि सेना का मुखिया ही जो है वो यहां का सबसे प्रमुख लीडर बनके बर्ताव करेगा। हम केवल एक साल के लिए यहां इमरजेंसी लगा रहे हैं और एक साल बाद यहां पर सारी चीजें लोकतांत्रिक प्रक्रिया को वापस से स्टेबलाइज कर दिया जाएगा। बड़ा सवाल बनता है सर, ये तो वो था जो इन्होंने बताया, सच्चाई क्या है? सच्चाई मेरे ज्यादा बोलने से आपको इस फोटो में समझ में आ रही है, जो यहां की सबसे बड़ी सच्चाई है, जिसकी चर्चा मैंने शुरुआत में आपसे की। मेरे प्यारे साथियों, यहां की सबसे बड़ी सच्चाई है रोहिंग्या मुसलमानों की समस्या। अब वापस आइए, ये पूरा घटना का एक वर्जन आपने ऑफिशियल वर्जन सुना, अब नॉन ऑफिशियल वर्जन सुनिए, वो क्या है जो कि मीडिया हाउसेस के माध्यम से निकल के आता है, जो आप दुनियादारी के इतने सारे अखबार पढ़ते हो वहां से क्या निकल के आया, अब वो सुनिएगा। सुनिएगा, ये बात है भैया, ये जो भीड़ आप देख रहे हैं जिसका देख करके आपको ऐसा लग रहा है, मैं एक बार अगर आपको जूम करके भी दिखाऊं तो भी आपको दिखाई दे जाएगा भैया दूर तक लोग बैठे हुए हैं। आप देख रहे हैं ये कोई कचरा पट्टी नहीं है, कचरे के ढेर के आगे नहीं बैठे हुए, लोग बैठे हुए हैं, इन्हें देखिएगा आप। अच्छा, क्या है कहानी, अब आइए साथियों, जैसा कि आप सबको मालूम है कि म्यांमार में रोहिंग्याओं के ऊपर बहुत ज्यादा अत्याचार हुए हैं, अत्याचार हुए हैं और इस प्रकार से अत्याचार हुए हैं कि वहां की जो सेना है वो खुद यहां के रोहिंग्याओं को शूट एट साइट कर देती है, यानी कि मारने का एक बार में ही नरसंहार, जीनोसाइड प्रकार की घटना करती है। वर्ष 2015 में भी aung san suu kyi की सरकार थी, लेकिन aung san suu kyi ने मतलब दसों बीसों साल से चला आ रहा जो रोहिंग्याओं पर अत्याचार है, जिसके कारण रोहिंग्या म्यांमार छोड़ करके बॉर्डर जो कनेक्टेड हैं भारत के साथ, बॉर्डर कनेक्टेड हैं इनके बांग्लादेश के साथ, वहां से निकल करके रोहिंग्या भारत में चले आए और बांग्लादेश में चले गए, क्योंकि इनकी सेना ने रोहिंग्याओं को पूरी तरह से मारने का प्रयास किया। यह बात जो मैं बोल रहा हूं, ये यूएन ने भी बहुत बार म्यांमार के ऊपर इस बात का प्रेशर बनाया हुआ है कि आप जांच, आपने क्यों यह घटना करी, हमें बताएं, रोहिंग्याओं के ऊपर इतने अत्याचार क्यों हैं। aung san suu kyi 2015 से, उनकी पार्टी 2015 से ही सरकार में है। 2015 में उनकी सरकार को 395 सीट्स मिली थी, इस बार 399 मिली है। और ये बार जो सीट मिली है तो आप पूछेंगे कि 2015 से जब वो सरकार में है तब उनको क्यों नहीं हटाया, इस बार क्यों हटाया? उसके पीछे सारी कहानी यही व्यक्ति है। क्यों? ये वो व्यक्ति है जिसने रोहिंग्याओं के नरसंहार के अंदर प्रमुख रोल निभाया था, यानी कि की कंट्रीब्यूट की कंट्रीब्यूटर था, सारी जिम्मेदारी इनकी देखरेख में यह घटना हुई थी। यूनाइटेड नेशन का और दुनिया के महत्वपूर्ण संगठनों का aung san suu kyi पर यह दबाव था कि वो रोहिंग्याओं के साथ हुए अत्याचारों की जांच में जो जिम्मेदार लोग हैं उन्हें सजा दें। 2015 से 2020 तक तो एनएलडी ने, जो यहां की जो aung san suu kyi हैं, उन्होंने इनको बचा लिया। बचा लिया से मतलब है कि टालम टोल करते रहे कि हाँ हम जांच कर रहे हैं, हाँ हम ये कर रहे हैं, हम एकदम नतीजे पर पहुंचने वाले हैं, हमारी जांच पूरी हो चुकी है, टाइप से चलता रहा। लेकिन इस बार जब चुनाव जीत के आए तो इस बार बहुत बड़ा प्रेशर था अंतर्राष्ट्रीय समुदाय का कि ये बनते ही सरकार में पहले रोहिंग्याओं के मसले पर इनकी गिरफ्तारी का आदेश देंगी। क्या आपको अब असली मुद्दा समझ में आ रहा है? तो रोहिंग्याओं के मुद्दे पर इनकी गिरफ्तारी का आदेश देंगी, इस बात को देखते हुए इन्होंने पहले ही भांप लिया कि बेटा तुम सरकार में आई और आते ही बेटा हमें सबसे पहले गिरफ्तार करवाओगी, तो चलो पहले तुम्हें ही हम अंदर डाल देते हैं। और यही हुआ मेरे प्यारे साथियों कि इन्हें सरकार से हटा दिया गया, और इन्हें मेरे प्यारे साथियों इसलिए कहते हुए हटा दिया गया कि यहां पर चुनावों में धांधली हुई है। यह था असली मुद्दा जो आपको पता होना चाहिए। बाय the way, आपको अपडेट के रूप में मैं यह भी बता दूं कि रोहिंग्याओं की जो समस्या है, ये रोहिंग्या यहां से निकल के बांग्लादेश के कॉक्स बाजार में आए और कॉक्स बाजार से बांग्लादेश सरकार के द्वारा उन्हें विभिन्न चरणों में बांग्लादेश के द्वारा बंगाल की खाड़ी में स्थित भाषणचार नामक एक आइलैंड पर स्थापित किया जा रहा है, जिसका भी बहुत सारे मानवाधिकार संगठनों ने विरोध किया है। वहां पर जो अनहाइजीनिक सिचुएशंस हैं, बहुत ही इनसिक्योर वातावरण है, उसमें भेजने का बहुत ज्यादा विरोध हो रहा है। तो यह पूरा की पूरा मसला एकदम इंटरनेशनल हो चुका है, ग्लोबल हो चुका है। अब एक बहुत बड़ा सवाल बनता है कि यह फोटो क्यों दिखा दी सर आपने? साथियों, कारण है यहां पर सेना का शासन बहुत लंबे समय तक रहा है, लोकतंत्र लगभग यहां जूझता ही रहा है। सेना ने यहां पर यह पूरा की पूरा टाइमलाइन है जिसको जानने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन जब से बांग्लादेश ये म्यांमार बना है, ये लगभग 55 साल तक सेना के शासन में रहा है। और जब सेना नहीं भी रही है तो सेना की पार्टी सरकार में रही है। यहां की सेना जो है वो खुद कॉन्स्टिट्यूट, मतलब इनकी जो संविधान है, वो जो संसद है, उसमें सीट्स लेकर के बैठती है। इनका ऐसा तक भी है कि यहां के जो प्रमुख तीन पद होंगे, गृह मंत्री, विदेश मंत्री और ये जो सुरक्षा मंत्री हैं, ये मेरे प्यारे साथियों सेना के पास ही रहेंगे, ऐसा इनका संविधान ऑलरेडी मेंशन्ड है। तो ऐसी स्थिति में अब बड़ा सवाल बनता है कि क्या सर चाइना का क्या एंगल है? क्योंकि मेरे प्यारे साथियों चाइना में भी एक पार्टी का ही शासन चलता है और वो शी जिनपिंग की पार्टी है, है ना। तो शी जिनपिंग की पार्टी का जो शासन, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना जो है उसका शासन चलता है। यहां पर भी एक पार्टी ही पॉलिटिक्स चल रही है। तो कहा यह जा रहा है कि म्यांमार के अंदर सेम नेचर है चाइना का और म्यांमार का कि एक जैसी पार्टी ही तानाशाही कर रही है। ऐसी स्थिति में चाइना इनडायरेक्टली इन्हें मदद करता है। फिर आप सवाल पूछेंगे सर एक बात बताइए, भारत पर इस बात का क्या फर्क पड़ना चाहिए? तो मेरे प्यारे साथियों भारत पर इस बात का फर्क यह पड़ता है, और भारत ने इस बारे में इस बारे में बहुत बार टिप्पणी भी करी है कि भाई देश जो होते हैं, और यह याद रखना चाहिए आजकल थोड़ा सा पॉलिटिकल डायनामिक्स बदला जरूर है, लेकिन वास्तविकता कुछ यूं है कि हम लोग सोचते हैं कि ये नेता आ जाएगा तो हमारे ऊपर क्या असर पड़ेगा। आजकल देखने को भी मिला है कि डोनाल्ड ट्रंप की सरकार आ गई तो भारत अमेरिका के संबंध क्या होंगे, जो बाइडेन की सरकार आ गई तो क्या संबंध होंगे, जबकि वास्तविकता यह है कि दुनिया के दो देश, देशों के बीच संबंध होता है, राजनेताओं के बीच कोई संबंध नहीं होता है। राजनेताओं की बात की जाए तो ये उनके पर्सनल डोमेन में आती है, देश रिलेशन बनाते हैं। और इनका कहना है, भारत के बहुत सारे विदेश जानकार हैं, उनका कहना है, उनमें से हमने एक का नाम भी लिया है रहीत सिंह, उन्होंने ये कमेंट किया है कि देखिए ऐसी बात है कि भारत और म्यांमार के संबंध तब से बेहतर हैं जब वहां ऑलरेडी सेना का शासन हुआ करता था। तो हमारे शासनों में देश के संबंध महत्वपूर्ण है, सरकारों के महत्वपूर्ण संबंध नहीं है। और म्यांमार भारत का महत्व बहुत अच्छे से समझता है क्योंकि उन्हें भारत की हमसे ज्यादा जरूरत है, यानी म्यांमार को इंडिया की ज्यादा जरूरत है रादर देन भारत को म्यांमार की। क्लियर है? आपको मालूम होना चाहिए भारत ने हाल ही में अपना एक इनको सी वेसल गिफ्ट किया, सबमरीन गिफ्ट किया है, आपको मालूम होना चाहिए। तो ये इनके लिए ज्यादा महत्वपूर्ण है भारत के साथ अच्छे संबंध होना। तो ये भारत के परिप्रेक्ष्य में मेरे प्यारे साथियों बात है। फिर आप जानना चाहेंगे कि भारत ने इस पर कोई कमेंट किया या नहीं किया, तो मेरे प्यारे साथियों भारत ने यहां पर कमेंट किया है और कमेंट में यह लिखा है कि हम देख रहे हैं कि म्यांमार में कितना आसानी से डेमोक्रेटिक प्रकार से सत्ता का हस्तांतरण होता है, उस पर हमारी नजर पूरे टाइम बनी रहेगी। लेकिन फिर आप पूछेंगे कि दुनिया के देशों ने इस पर क्या रिएक्ट किया, तो मेरे प्यारे साथियों यहां पर दुनिया के देशों का रिएक्शन जानने वाला है।
एक बेसिक सवाल बनता है कि दुनिया के देशों ने यहां पर क्या रिएक्ट किया, मैं वो आपको जरूर बताना चाहूंगा। दुनिया के देशों का रिएक्शन यह है मेरे प्यारे साथियों कि यह एक बहुत ही दुखद घटना है और हमें इस पर सख्ती से निपटना है। इसमें से मतलब ईयू ने इस घटना को कंडेम किया है, जापान ने इसके लिए गलत कहा है, बांग्लादेश ने इसको गलत कहा है, एनएलडी मतलब सब तरफ से वर्ल्ड लीडर्स जो हैं, इधर से बाइडेन की सरकार जो है वो भी इसके खिलाफ मतलब अपने भाषण दे रही है। हर कोई इस इस घटना का पूरी तरह से विरोध कर रहा है। यह है मेरे प्यारे साथियों ये पूरी घटना, इसके पीछे का कारण, एक छोटा सा एनालिसिस। उम्मीद है आप सभी को म्यांमार में हुई घटना बेहतरीन तरीके से समझ में आ गई होगी। इसी प्रकार की अन्य जानकारियों के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और अपने दोस्तों से इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मेरे प्यारे साथियों, मेरा रेफरल कोड है ANKIT10, जिसका उपयोग करके आप Unacademy पर पेड कोर्सेज परचेज कर सकते हैं विद 10% डिस्काउंट। मैं आपको बता दूं मेरे प्यारे साथियों, इस रेफरल कोड से ही आप लोग दो क्लासेस और पढ़ सकते हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। सुबह 10 बजे मेरे द्वारा लिया जा रहा है ऑस्ट्रेलिया का मैप आपको समझाने के लिए, बहुत ही अल्टीमेट क्लास है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। Free of cost Unacademy learning application पर है, स्पेशल क्लास है। आप Unacademy लर्निंग ऐप को मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिएगा, Ankit Avasthi सर्च करिए और जब आप क्लास में जाएंगे तो रेफरल कोड पूछा जाएगा, ANKIT10 जो आपके सामने इस समय येलो पट्टी पर चल रहा है वहां से नोट कर लीजिए, आप उसे डाल के मेरी क्लासेस में पहुंच जाइए। जल्दी मुलाकात होती है अगली क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।